चलो अब आ गए हो तो रुको थोड़ी देर और ये सीख के जाओ कि अलग-अलग तरीके के र वर्ण यानी कि र अक्षर को कैसे प्रयोग करते हैं, कब और कहाँ लगाना है, ये सीख के जाओ, कभी गलती नहीं होगी सही वर्तनी पहचानने में या फिर लिखने में। मगर उससे पहले लाइक और सब्सक्राइब कर दें, पड़े रहेंगे आपके मोबाइल के किसी एक कोने में। पहली बात आप ये समझ लीजिए कि कोई भी व्यंजन स्वर के बिना उच्चारण नहीं होता, और अगर होता है तो लिखते समय आपको हलंत लगाना पड़ता है या फिर आप उस व्यंजन को आधा लिखते हैं। अब आप सीख लीजिए वर्ण विखंडन। इसमें आपको व्यंजन से स्वर को अलग करना है। जैसे मैं एग्जाम्पल ले लेता हूं, मेरा नाम हर्षित, इसको आप विखंडित कर दीजिए, इसे टुकड़ों में बांटना है, यानी व्यंजन में से स्वर को अलग कर देना है। पहला अक्षर है ह। ह के अंत में आप देखेंगे अ का उच्चारण आ रहा है, तो ह लिखेंगे, हलंत लगाएंगे और प्लस का साइन लिख करके आगे अ लिख देंगे। ये ह और अ मिलके बनाता है ह। इसी तरीके से र ये आधा है, फिर स उस पर छोटी ई की मात्रा, फिर त उसमें हलंत लगाएंगे और अ, ये हो गया वर्ण विखंडन हर्षित नाम का। चलिए इस जानकारी को यहां रखिए, अब आगे समझते हैं। अब ये जो ऊपर र को लिखा जाता है उसे रेफ वाला र, मतलब कि ऊपर लिखे जाने वाला र कहते हैं। अब सवाल ये है कि कब र को ऊपर लिखा जाए, तो पिछले एग्जाम्पल को हम देखेंगे जो हर्षित वाला है उसी में हम देखेंगे। जब ऐसी स्थिति हो कि र से पहले कोई स्वर आए और र के बाद कोई व्यंजन हो। मैं फिर से एक बार रिपीट करता हूं, जब ऐसी स्थिति आए कि र से पहले कोई स्वर आए और र के बाद कोई व्यंजन हो, तो ऐसे में जो र है वो ऊपर उसके आगे आने वाले जो वर्ण है यानी कि जो व्यंजन है उसके ऊपर लग जाएगा। चलिए एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, अर्जुन। अब इसका आप पहले वर्ण विखंडन कर दीजिए, पहले अ आएगा क्योंकि वह खुद स्वर है तो इसे और तोड़ने की कोई आवश्यकता नहीं है। फिर है र, ये आधा है, हलंत लगेगा। फिर ज पे हलंत लगाएंगे और इस पे उ की मात्रा है, हम उसे अलग कर देंगे। फिर न पे भी हलंत लगाएंगे और उसमें जो जुड़ा हुआ स्वर है अ का, उसे भी हम अलग कर देंगे। अब आप यहाँ देख सकते हैं र के ठीक पहले अ है यानी कि एक स्वर है, और र के बाद ज जो कि एक व्यंजन है, तो ये र ऊपर लगेगा और किस पे लगेगा, आने वाले ज पे लगेगा। चलो अब अगला र समझते हैं। इसे कहते हैं पदेन वाला र, मतलब पद यानी पैर के साथ लगने वाला र। देखो इसे भी दो तरीके से लगाते हैं। एक जो प्रकाश वाले शब्द में देखो प के बाद खड़ी पाई है, वहां पे ये इस तरीके से लगता है, और दूसरा है ड्रम ट्रक, यानी इसमें जो ड और ट्रक पे लगता है। दोनों को ही पदेन र कहते हैं। तो फिर अंतर क्या है इन दोनों में? देखो कुछ व्यंजन ऐसे होते हैं जिसमें कि खड़ी पाई नहीं होती है, जैसे कि अंगा, छ, ट, ठ, ड, ढ, द और र। ऐसे व्यंजनों में कोई खड़ी पाई नहीं होती। इसके अलावा सभी में आपको खड़ी पाई देखने को मिलती है। जिसमें खड़ी पाई होगी उसमें प्र, जैसे ये प्रकाश वाले में लगा है जिसमें खड़ी पाई होगी इस तरीके से लगाएंगे, और जिसमें खड़ी पाई नहीं होगी उसमें ये ड्रम वाले तरीके से जैसे लगा है उस तरीके से लगाएंगे। अब सवाल ये कि कब लगाएंगे, तो एक उदाहरण लेते हैं, एक उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। जैसे आपने एक वर्ड देखा होगा, एक शब्द देखा होगा अग्र नाम का, तो अगर आप इसका वर्ण विखंडन करेंगे तो आप पाएंगे अ, चूंकि ये स्वर है तो इसे और विखंडित करने की आवश्यकता ही नहीं है, प्लस लगाएंगे, फिर ग लिखेंगे, ग पे हलंत की मात्रा लगेगी, फिर उसके बाद आएगा र, क्योंकि यहाँ जो ग है वो स्वर रहित है, उसके बाद र वो भी स्वर रहित है। अब देखिए जब र के पहले कोई व्यंजन आए, ठीक है, जो र के पहले अगर कोई व्यंजन आएगा और जो व्यंजन है अगर उसमें खड़ी पाई है तो ये उसके यानी पैर के पास यानी इस तिरछे तरीके से लग जाएगा। आप कोई और भी एग्जाम्पल सोच सकते हैं, जैसे हम ले लेते हैं प्रकाश का। तो देखिए इसे जब हम वर्ण विखंडित करेंगे तो पहले आएगा प, यहाँ प स्वर रहित होता है, इस पे हलंत लगाइए, फिर उसके बाद आता है र, ये भी स्वर रहित होगा, फिर आएगा प्लस करेंगे क, उस पर हलंत लगेगा, फिर आ, फिर उसके बाद बड़ा वाला श, हलंत लगाएंगे श पे और उसके बाद अ लिखेंगे। अब यहाँ भी आप देख सकते हैं कि र के पहले आ रहा है प, अब प में क्या है कि खड़ी पाई है तो ये ठीक उसी तरीके से लग जाएगा। अब अगर यहाँ पे कोई ऐसा व्यंजन होता र से पहले जिसमें खड़ी पाई नहीं होती, जैसे एग्जाम्पल ले लेते हैं ट्रक का, अगर ट्रक का हम वर्ण विखंडन करेंगे तो लिखेंगे ट, उस पर लगाएंगे हलंत, स्वर रहित बनाएंगे, फिर उसके बाद प्लस का साइन दे करके हम लिख सकते हैं र हलंत, क लिखेंगे, हलंत लगाएंगे, फिर अ लिखेंगे। अब यहाँ भी वही परिस्थिति है कि र से पहले व्यंजन आ रहा है, लेकिन यहाँ पे जो व्यंजन है उसमें कोई खड़ी पाई नहीं है, तो ये इस तरीके से दो दोनों तरफ हम लगा देंगे। इसे भी हम कहते हैं पदेन र। कभी-कभी तो लोग र पर छोटे ऊ और बड़े ऊ की मात्रा को भी अंतर नहीं कर पाते। देखिए र में जब आप छोटे ऊ की मात्रा लगानी होती तो हम सीधे डायरेक्ट लिख देते हैं इस तरीके से, परंतु जब हम बड़े ऊ की मात्रा लगाते हैं तो पहले एक छोटी सी पाई खींचनी है, फिर आपको इस तरीके से ऊ की मात्रा बनानी है। थोड़ा सा अंतर है, ध्यान देने की बात है। चलिए, अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी, लाइक एंड सब्सक्राइब।